जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री हरिदास। और आज की प्यारी सी सुंदर सी लीला, आज सेविका देखती है कि सामने से लाला जो है आ रहा है, लेकिन लाला जो है राम स्वरूप में है। सेविका उस, उनको पहचान गई है क्योंकि उनका जो चेहरा है वो थोड़ा बदला हुआ है और लंबाई थोड़ा ज़्यादा लग रही है, लेकिन उम्र से कम लग रहे हैं, लेकिन थोड़े पतले लग रहे हैं, आँखें अंदर घुसी हुई हैं, जैसे कमज़ोरी नहीं आ जाती ऐसे, और बहुत थकावट लग रही है। तो सेविका कहती है, आप राम भगवान हो ना? आप राम भगवान हो ना? तो वो कहते हैं, हाँ मैं राम भगवान हूँ। तो उन्होंने बोला कि आप जो है इतने कमज़ोर क्यों हो गए हो? तो कहने लगे, कुछ नहीं, मैं बहुत थक गया हूँ, मैं सोना चाहता हूँ। उन्होंने हरे रंग के वस्त्र पहने हुए हैं, लेकिन श्रृंगार नहीं किया हुआ है, उन्होंने सारी ज्वेलरी वगैरह कुछ नहीं पहना है। उनके बाल जो हैं खुले हुए हैं, उन्होंने ऊपर पहना हुआ है और नीचे जो है उन्होंने धोती पहनी है, वो भी हरे रंग की है। और उन्होंने कहा कि मैं सोना चाहता हूँ, तो वो आके सोफे पे बैठ जाते हैं। तो सेविका कहती है, लाइए मैं आपको सुला देती हूँ। अब सेविका कहती है, नहीं नहीं, आप इधर नहीं, आप अंदर चलो, आप गर्भगृह में सो जाओ। तो वो कह रहे ठीक है, लेकिन प्रभु जो हैं किसी भी नीचे नहीं, लेकिन वो ज़मीन पे बिस्तर करवाते हैं और कहते हैं कि मैं यहीं सोऊंगा। और सेविका जो है गोदी में लेकर उनको सुला रही है, लेकिन उनके उस सेविका के मन में एक भाव चल रहा है कि हमको तो बुलाया भी नहीं इन्होंने अपने दर्शन के लिए अयोध्या, और देखो खुद ही आ गए, और आए भी हैं तो सिर्फ सोने के लिए आए हैं, मतलब ये भी कोई बात हुई। तो तभी भगवान जो है उसकी बातें सुन रहे होते हैं जो वो मन में बोल रही होती है सेविका। तो उसका जवाब देते हुए कहते हैं कि तुमको नहीं बुलाया, लेकिन मैं यहाँ आया हूँ ना, मैं खुद आया हूँ ना, अब मैं सोना चाहता हूँ। तो वो कहते हैं नहीं नहीं, आप सो जाइए, मैं कुछ नहीं कहूँगी। और सेविका जो है तकिया लगा के उनको वहीं पे लिटा के बाहर आती है। तभी हमारी प्यारी श्यामा आती है और श्यामा कहती है, उनको मेरी लीला बता। तो बोली, क्या लीला बतानी है? बोले, बता ना कि मेरे पास कितने खिलौने हैं, मेरे पास कितने घाघरे हैं, मेरे पास कितनी चीज़ें हैं। तो बोली, ये कोई लीला होती है? बोले, हाँ, ये जो कुछ हो रहा है ये सब मैं ही तो कर रही हूँ, ये सब मेरी लीला है। तो बोली, वो तो आके सो ही गए, कोई बात भी नहीं की। बोले कि माँ के घर क्यों आया जाता है? वो अपनी माँ के घर आराम करने, भोजन करने आए हैं, कमज़ोर हो गए हैं ना, तो वो भोजन करने के लिए आए हैं। और ये बोलकर जो है श्यामा कहती है, उनको खूब भोजन कराओ और उनको आराम करने दो। इसीलिए आज करुआ ने भी कोई श्रृंगार नहीं किया और आज वो आराम में है अभी भोजन खा के।
और ये जो लीला प्रभु ने की ये तो प्रभु ही जान सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सत्य तो यही है कि जब करुआ आया था तो उसने कहा था कि वो यहाँ पर आया ही विश्राम करने के लिए है, वो थक जाता है, उसको भोजन करना होता है, क्योंकि इस घर में लाला की चलती है, उसकी मर्ज़ी होती है तब वो श्रृंगार करता है, उसकी मर्ज़ी होती है वो नहीं करना चाहता वो नहीं करता, उसका मन नहीं होता किसी को बुलाने का वो किसी को नहीं बुलाता, उसका तो वो किसी को नहीं बुलाता, ये सब उसकी मर्ज़ी पे चलता है, क्योंकि बच्चा तो अपने घर पे आके ही आराम करता है। तो ये प्रभु की अनंत लीला सुनकर हम वैसे ही धन्य हो जाते हैं। तो आज प्रभु की पसंद का बहुत सारा भोग, प्रसादी, मीठा सब बनाया और प्रभु को पवाया और बहुत आनंद आप सबको भी मिले। बस यही है कि प्रभु की भोग सेवा मीन्स उनकी जो इच्छाएँ होती हैं, प्रभु के बाल भोग होता है, राजभोग होता है, उनका शाम का उनका जो है दिनचर्या में जो भोग लगता है वो भोग होता है, फिर उनका शयन भोग होता है, फिर रात को उनका अलग भोग होता है। तो इस प्रकार उनके अनंत प्रकार के भोग जो है जब प्रभु विश्राम करते हुए पाते हैं तो प्रभु फिर से स्वस्थ हो जाते हैं। प्रभु ऐसा भाव हमें देते हैं कि अब मैं स्वस्थ हो गया हूँ, मैंने ये भोग पा लिया है, मैंने विश्राम कर लिया है। तो ये सब जितनी भी लीलाएँ प्रभु कर रहे हैं ये सब आनंद लीलाएँ हैं, ये रस का आप सभी सुख भोग रहे हैं। हम तो भोग ही रहे हैं, आप सबको भी वो रस मिल रहा है, लेकिन ये एक तरह का ऐसा आनंद है जिसको जिया जा रहा है। राधे राधे, श्री हरिदास।